मैं यतिवर्य कुमार विजय आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में दीपावली के दिन आप अपनी राशि के अनुसार किस प्रकार से माँ लक्ष्मी माता का पूजन करें, इस विषय में जानकारी दूंगा। सबसे पहले आपको मैं पंचांग भी दीपावली के दिन का बताऊंगा और शुभ मुहर्त भी लक्ष्मी माता के पूजन का और सुबह गादी स्थापना या जो भी आप पूजन करना चाहते हैं दवात कलम का, उस के विषय में भी शुभ मुहर्त बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको सबको दीपावली की हार्दिक शुभकामना देता हूं और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी की आने वाले साल में मनोकामना पूर्ण हो और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सब पर बना रहे। आप मेरा यह वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखें और इसके पहले मैंने लक्ष्मी माता के पूजन की विधि और शुभ समय लक्ष्मी माता के पूजन का एक अलग वीडियो में आपको बताया है। उसमें मैंने कई प्रकार के मंत्र भी बताए हैं जो आप दीपावली के दिन लक्ष्मी माता के पूजन के बाद में सिद्ध कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर घंटे के बटन को भी दबाएं ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट होता है तो आपको तुरंत सूचना मिल जाए। अगर आप मेरे से बातचीत करना चाहते हैं तो नंबर आप मेरा स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस नंबर पर आप हर रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में मेरे से फोन पर बातचीत कर सकते हैं। आपको मैं एक सूचना और देना चाहता हूं कि अब जल्दी ही नया साल 2021 का आने वाला है और 2021 के नए साल का सभी 12 राशियों का पूरा साल कैसा बीतेगा, अलग अलग राशियों के बारे में मैं वीडियो बना रहा हूं और दिसंबर के महीने में मैं जल्दी ही पोस्ट आपको करने वाला हूं। तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए और मेरे चैनल पर आप देखिए कि आपकी अपनी राशि का 2021 का नया साल कैसा बीतेगा। अब वीडियो में शुरुआत करता हूं सबसे पहले दीपावली के दिन के पंचांग से कि पंचांग दीपावली के दिन कैसा रहेगा और लक्ष्मी माता के पूजन का शुभ मुहर्त आदि क्या रहेगा, उस दिन शुभ चौघड़िया क्या रहेगा और लक्ष्मी माता का पूजन आप अपनी राशि के अनुसार किस प्रकार से करेंगे, तो यह जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूं। और सबसे पहले देखते हैं पंचांग। दीपावली के दिन 14 नवंबर 2020 शनिवार का दिन, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि दोपहर 2:17 तक रहेगी, फिर अमावस्या शुरू होगी। स्वाति नक्षत्र रात 8:09 तक रहेगा, फिर विशाखा नक्षत्र शुरू होगा। आयुष्मान योग सुबह 7:32 तक रहेगा, फिर सौभाग्य योग शुरू होगा। शकुनीकरण दोपहर 2:17 तक रहेगा, फिर चतुष्पाद करण शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात तुला राशि में गोचर करता रहेगा। दीपावली के दिन का जो राहु काल है सुबह 9:39 से 11:01 तक रहेगा।
शनिवार के दिन पूर्व दिशा में दिशाशूल रहता है, तो इसलिए पूर्व दिशा की यात्रा को जहां तक हो सके आप टाल दें। दीपावली के दिन जो दोपहर में अभिजीत मुहर्त का समय रहेगा वह रहेगा 12:01 से 12:44 तक, 12:01 से 12:44 तक। सर्वार्थ सिद्धि योग सुबह सूर्योदय से ही शुरू रहेगा और रात को 8:09 तक सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा। विजय मुहर्त दोपहर में 2:11 से 2:55 तक रहेगा और गोधूली वेला का जो शाम का मुहर्त होता है पूजन का और का, वह 5:45 से 6:09 तक रहेगा। दीपावली के दिन शनिवार के दिन के जो शुभ के चौकड़िए हैं उनका समय मैं आपको बता देता हूं, ताकि आप कोई शुभ काम करना चाहे तो इन चौकड़ियों के हिसाब से दीपावली के दिन आप कर सकते हैं। सुबह 8:18 से 9:39 तक शुभ का चौकड़िया रहेगा। दोपहर 12:22 से 1:44 तक चार का चौकड़िया रहेगा। 1:44 से 3:05 तक दोपहर में लाभ का चौकड़िया रहेगा और दोपहर में ही 3:05 से 4:27 तक अमृत का चौकड़िया रहेगा। शाम को 5:49 से 7:27 तक लाभ का चौकड़िया रहेगा और रात को 9:06 से 10:44 तक अमृत का चौकड़िया रहेगा। मध्य रात्रि में 12:23 से 2:01 तक चर का चौकड़िया रहेगा और रात्रि के अंत का जो सबसे अंतिम चौकड़िया है वह 5:18 से 6:57 तक रहेगा। गादी स्थापना और कलम भरने का जो मुहर्त सुबह और दिन में आप चौघड़िए के हिसाब से कर सकते हैं। लक्ष्मी माता का पूजन और दीप प्रकट करना का जो शुभ मुहर्त है वह शाम को गोधूली वेला में और वृषभ जो स्थिर लगन होता है उसमें शाम को 5:45 से रात 8:24 तक करना शुभ रहेगा। इस समय में अमावस्या भी होगी, गोधूली वेला का मुहर्त भी होगा, स्थिर जो है वृषभ लगन भी होगा और सर्वार्थ सिद्धि योग भी होगा। शाम को 5:49 से 7:27 का जो लाभ का चौगड़िया रहेगा, इस चौगड़िया में आप शाम को 5:45 के बाद लक्ष्मी पूजन करेंगे तो भी ठीक रहेगा। दीपावली का त्योहार है, लक्ष्मी पूजन, दीपमालिका का त्योहार, दीपोत्सव पर्व आज ही और नरक चतुर्थी भी साथ में मनाई जाएगी, क्योंकि धनतेरस और दीपावली के बीच में रूप चौदस आती है, नरक चतुर्थी आती है, तो चतुर्दशी आती है, तो लक्ष्मी पूजन के दिन ही नरक चतुर्दशी तिथि मनाई जाएगी। यह था दीपावली के दिन का पंचांग और दीपावली पूजन करने का शुभ मुहर्त और दूसरे मुहर्त शुभ चौघड़ी आदि। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आप अपनी राशि के अनुसार किस प्रकार से माता को भोग लगाए या पूजा करें या क्या करना है आपको, यह मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के लिए आज का दिन जो है वह शानदार रहेगा। प्रेम प्यार से भरपूर और प्रेम प्यार बढ़ाने वाला रहेगा। अपने जीवन साथी के साथ में दीपावली का त्योहार आप खूब धूमधाम से मनाएंगे। आज आप लक्ष्मी पूजन के वक्त भी माँ लक्ष्मी जी को लाल चुनरी और कोई तेज खुशबूदार इत्र लगाए और कोई लाल या गुलाबी रंग की मिठाई का भोग लगाए। साथ में ही माता जी की आरती करने के बाद में पिता या फिर बड़े भाई का आशीर्वाद जरूर ग्रहण करें। आपके लिए यह साल बहुत शुभ बीतने वाला है। अब बात करते हैं अगली वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए आज का जो दिन है यानी दीपावली का दिन है, साधारण से भी कुछ अच्छा बीतेगा। आपको अधिक काम करने के कारण थकान लग सकती है, लेकिन फिर भी त्योहार की खुशी के कारण जोश और उत्साह आपका बना रहेगा। अधिक प्रयास आपके सफल होंगे। आज आप दीपावली का त्योहार शानदार ढंग से मनाएंगे। आज आप लक्ष्मी पूजन के साथ साथ स्फटिक के श्री यंत्र की पूजा करें और स्फटिक की माला से ही लक्ष्मी माता के मंत्र ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी नमः इस मंत्र की माला करें। सफेद मिठाई का भोग लगाएं और बच्चों में भी मिठाई बांटें। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आज का दिन जो है वह शानदार दिन है। बच्चों के साथ साथ आपको दीपावली मनाने का मौका मिलेगा और आप बहुत खुशी खुशी दीपावली का त्योहार मनाएंगे। लक्ष्मी पूजन के समय आप गणपति का और लक्ष्मी माता का पूजन करें। साथ ही आप मूंग की दाल के हलवे का भोग लगाएं तो शुभ फल मिलेगा। आरती करने के बाद में एक नारियल जरूर बधारे माता जी के आगे, या उसको फोड़ना कहते हैं या उसको मारवाड़ी भाषा में बधारे बोलते हैं। और माता जी के आगे किसी नए बर्तन में घर में पकाए हुए पकवान भरकर भोग लगाए तो आपका जो आने वाला साल है वो शुभ बीतेगा। <clears throat> अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए दिन जरूर थोड़ा सा विपरीत जैसा रहेगा। मन में किसी बात को लेकर किंतु परंतु रहेगा, लेकिन शाम होते होते मन में उत्साह और जोश भी बढ़ जाएगा। आज आपकी सुख सुविधाओं की बढ़ोतरी भी होगी। जीवन में जो आराम की वस्तुएं होती है वह सुविधा थोड़ी आपकी बढ़ेगी। आज जब आप लक्ष्मी पूजन करने बैठे तो माता जी को अगर मोगरे का इत्र लगाएं और अपने वस्त्रों पर भी आप मोगरे का इत्र लगाएं तो ठीक रहेगा, अच्छा रहेगा, शुभ रहेगा। पूजन में आज माता जी को आप पानी वाले फल जैसे कि मतीरा है, यानी कि वाटरमेलन जिसको बोलते हैं, तरबूज होता है, सिंगोड़ा है या हरा पानी वाला जो नारियल है उसके पानी से आप भोग लगाए। उनके अंदर की जो नरम नरम गिरी होती है उसका भी भोग लगाए। इसके अलावा चांदी के सिक्के भी आज आप माता जी को भेंट कर सकते हैं। चांदी के जेवरात आदि की भी पूजा आप कर सकते हैं। तो आपका आने वाला साल बहुत अच्छा बीतेगा। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए आज दीपावली का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको परिवार का साथ मिलेगा। आप बहुत जल्दी जल्दी सभी काम को पूरा करेंगे। शायद कोई छोटी बड़ी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती है। आपको अपने परिवार के साथ आज मध्य रात्रि को सिंह लगन में लक्ष्मी पूजन के समय में लाल कनेर के पुष्प से पूजा करनी है और फिर रुई पर तेज किस्म के सेंट लगाकर माँ को आप भेंट करें और अनार आदि फल चढ़ाएं। नए बर्तन में इमरती रखकर भोग लगाएं। साथ ही आरती के समय में कपूर के साथ साथ आप दो लौंग भी जरूर जलाएं और आरती करके उस आरती को पूरे घर में घुमाएं। आपके लिए आने वाला साल जो है वह बहुत अच्छा बीतने वाला है। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए दिन जो है शुभ और धनदायक रहेगा। घर गृहस्थी के काम में भी आप व्यस्त रहेंगे, लेकिन ध्यान आपका आज आय बढ़ाने में और खरीदारी पर अधिक रहेगा। मेहमान भी आपके घर में आएंगे, अच्छे लोगों से आपका परिचय होगा। परिवार में उत्सव जैसा माहौल रहेगा। शाम को पूजा के समय आप लक्ष्मी जी और गणेश जी माता की पूजा करें। पूजा में आप माता जी को चुनरी चढ़ाएं, फिर दूध और मैदे से बना हुआ मलाईदार घेवर का आप भोग लगाएं और सिंगोड़े का फल भेंट करें। तरबूजा आदि भी जो होता है वाटरमेलन यानी मतीरा आदि, वह भी भेंट करें। और आरती के बाद में श्री सूक्त का पाठ जरूर जरूर पढ़े। यह जो है आपके लिए पढ़ना शुभ रहेगा। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए दिन बहुत ही शानदार रहेगा, क्योंकि आपकी अपनी ही राशि में चंद्रमा का गोचर हो रहा है। आपके लिए ये दिन एक यादगार दिन भी बन सकता है। काफी लोग आपके साथ मिलेंगे। परिवार में जोश और उत्साह के साथ त्योहार का पूरा माहौल रहेगा। आज आपको स्वादिष्ट भोजन के साथ साथ नए वस्त्र के साथ कोई उपहार आदि मिलने का योग भी है। लक्ष्मी माता के पूजन के समय शाम को गोधूली वेला में आप करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। पूजन में आप लक्ष्मी माता को दूध, चावल और सूखे मेवे से बनी खीर का भोग लगाएं, जैसे अंजीर का हलवा या काजू कतली, बादाम हलवा, सूखे मेवे आदि चढ़ाएं और केले, सीताफल आदि भेंट करें। आरती करते समय हरे पान के पत्ते पर कपूर के साथ साथ कुछ राई के दाने भी आप रखकर जला दें। यह आपके लिए आने वाला साल शुभ बीतेगा।
अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए दिन तो अच्छा नहीं है, फिर भी अगर आप सावधान रहे और मन को शांत रखें तो आज आप दीपावली के त्योहार का पूरा आनंद उठा सकते हैं। वैसे आज आपके खर्च कुछ अचानक और कुछ अनावश्यक भी हो सकते हैं। आप सावधानी से दीपावली का त्योहार मनाएं और परिवार के लिए आज आप बहुत कुछ खरीदारी करने वाले हैं। शाम को दीपावली पूजन के समय आप गुलाब का सेंट माताजी को लगाएं और हलवा, पूरी, मेवे की मिठाई का भोग लगाएं। दक्षिणा के साथ साथ मीठे जो मीठा पान खाया जाता है मसालेदार, उसमें चूना काथा, गुलकंद, मराठी आदि, सुपारी आदि जो भी होता है, इलायची, लौंग इलायची, तो ऐसा पान का बीड़ा बनवाकर माता जी को भेंट करें, चढ़ाएं, तो यह आपके लिए शुभ रहेगा और आने वाला साल भी आपके लिए शुभ बीतेगा। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए दीपावली का दिन बहुत ही शानदार और लाभदायक बीतेगा। आय बढ़ेगी, धन की सुविधा में विस्तार होगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और बड़े और ऊंचे ओहदे के लोग भी आपसे मिलेंगे। परिवार में खुशियां रहेगी। शाम को दीपावली पूजन में आप माताजी को बेसन से बनी मिठाई का भोग लगाएं और हल्दी की गांठ भेंट करें। साथ ही केला है, संतरा है, लक्ष्मी पूजन के समय में चढ़ाए, उनको माताजी को भेंट करें। और लक्ष्मी पूजन के समय आप कुमकुम से एक थाली में सिक्के सजाकर उन सिक्कों का पूजन करें और हल्दी से भी या पीले चंदन से भी उनका पूजन करें। और वह सिक्के पूजा के बाद में जब वहां माताजी का विसर्जन करेंगे, वापस उत्थापन करेंगे, तो उसके बाद में वह सारे सिक्के संभाल कर आप तिजोरी में रख दें। आरती करने के बाद में आप प्रसाद के रूप में बेसन की बनी मिठाई बच्चों में और बड़ों में बांटें तो आपका आने वाला जो साल है वह शुभ बीतेगा। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए दीपावली का दिन काफी व्यस्तता से भरा रहेगा। कोई नया काम शुरू करने का मौका मिलेगा या स्थान परिवर्तन हो करना चाहते हैं आप, तो यह ऐसा अवसर है कि आपको इस समय मौका भी मिल जाएगा, करना चाहे तो कर सकते हैं। अगर आप नौकरी करते हैं तो भी कुछ अच्छे और पॉजिटिव समाचार आपके मिलने के योग हैं। दीपावली का पूजन आप शाम को ही करें तो अच्छा रहेगा। दीप प्रकट करने से शुरुआत करेंगे आप इस दीपावली के शाम की लक्ष्मी माता के पूजन की। और पूजन के समय लक्ष्मी माता को इमरती और गुलाब जामुन का भोग लगाएं। फलों में आप सीताफल और सिंगोड़े उनको माता जी को भेंट करें और पूजा करते समय माता जी को आप चमेली का इत्र लगाएं और अपने वस्त्रों पर भी लगाएं तो ज्यादा शुभ रहेगा। खुशबूदार अगरबत्ती करें, घी का दीपक जलाएं। आरती करते समय आरती की थाली में कुछ दक्षिणा रखें और उसके बाद में आप आरती लक्ष्मी माता की उतारेंगे तो यह आपके लिए बहुत शुभ रहेगा।
अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। दीपावली का दिन आपके लिए भाग्यशाली दिनों में से एक रहने वाला है। कोई शुभ समाचार मिलने के प्रबल योग बने हुए हैं। आप अपने व्यस्त कार्यक्रमों के बाद में दोपहर बाद अपने परिवार के साथ त्योहार का मजा और आनंद लेने के लिए फ्री हो जाएंगे। आप भी लक्ष्मी पूजन का जो समय है शाम को अगर गोधूली वेला के समय करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अगर मध्य रात्रि के बाद करते हैं तो भी शुभ रहने वाला है। लक्ष्मी पूजन में आप माता जी को चमेली का इत्र लगाएं और लाल रंग की चुनरी ओढ़ाएं। घर में पके हुए पकवान को नए बर्तन में रखकर माता जी को भोग लगाएं या उनको चढ़ाएं। पूजा के अंदर आप माता जी को कमल का फूल भी चढ़ाएं और खेत से कटा हुआ जो अन्न का भाग होता है, यानी कोई अन्न जहां लगा हुआ डाली उसको सीटा भी बोलते हैं या जो बाली बोलते हैं, वह एक बाजार से खरीद कर माता जी को भेंट करें। और आरती करते समय थाली में दक्षिणा अवश्य रखें और उसके बाद में आरती करें और फिर पूरे घर में आरती को घुमाएं। अब बात करते हैं आखिर में मीन राशि की। मीन राशि के लिए दीपावली का दिन अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि आपके लिए अष्टम चंद्रमा उस दिन कुछ चिंता करवा सकता है, लेकिन आप अपनी समझदारी और बुद्धिमानी से हर परिस्थिति को पक्ष में कर सकते हैं। धन को बचाएं और सुरक्षित रूप से दीपावली का त्योहार सावधानी से मनाएं। आप दीपावली का पूजन करते समय कुबेर देवता का पूजन जरूर करें और आप दीपावली पर जब लक्ष्मी माता का पूजन करें तो साथ में कुबेर देवता और गणपति और सरस्वती माता सबकी पूजा करें, कुलदेवी माता की भी पूजा करें। लक्ष्मी माता को आप बेसन से बनी हुई मिठाई का भोग लगाएं या फिर पीले रंग के जो पेड़े आते हैं मावे के बने हुए वह भी लगाएं। खीर आदि का भी भोग लगाएं। खीर अगर बनाकर भोग लगाते हैं तो खीर में केसर या कुछ ऐसा रंग आता है जिससे उसका रंग पीला हो जाता है, तो इस प्रकार से पीले रंग की खीर बनाकर आप माता जी को बाकी सभी देवी देवता को भोग लगाएं। और घर में जो भोजन आपने बनाया है अपने खाने के लिए या जो भी नए पकवान बनाए हैं वह सब एक थाली में सजाकर माता जी को भोग लगाएं या उनके आगे रखें। केला है, सेब है, कीवी का फल है, चीकू आदि माता जी को चढ़ाएं। माता जी की आरती एक थाली में करते समय आप पहले वहां थोड़ा कुंकू का छांटा देवे और थाली में, और उसके बाद में उसके ऊपर हरा पान का पत्ता जिसके ऊपर डंठल भी हो वह रखें। उसके ऊपर आप कुछ चावल के दाने रख देवें और चावल के दाने के ऊपर थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल देवें और उसके ऊपर कपूर रखकर फिर जलाएं और माता जी की आरती करें। और वह आरती घर के अंदर आदि पूरी जगह, तिजोरी में, मंदिर में, सब जगह हर कमरे में घुमाएं, ताकि आपका आने वाला साल जो है वह शुभ बीते, अच्छा बीते और आपकी मनोकामना पूर्ण करने वाला बीते। यह था आज के वीडियो में दीपावली के दिन आप अपनी राशि के अनुसार किस प्रकार से पूजा करें माता जी लक्ष्मी माता का। और दीपावली पूजन करने का मैंने शुभ मुहर्त भी बताया है, पंचांग भी बताया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि बाकी जो लोग हैं आपके साथी मित्र परिवार के लोग, वह भी इस वीडियो का पूरा लाभ उठा सके और अपनी राशि के अनुसार पूजा कर सके। एक बार फिर मैं आपको दीपावली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना देता हूँ। जय जिनेन्द्र।